दोस्तों, मूली को लोग सलाद में खूब खाते हैं और ऐसा कहा जाता है कि मूली बहुत पौष्टिक होती है और इसको सर्दियों में आपको ज़रूर खाना चाहिए। आज की वीडियो में हम सीखेंगे मूली को इंग्लिश में क्या कहते हैं और इसके अलावा कुछ और सब्जियों को इंग्लिश में क्या कहते हैं वो भी आज इस छोटी सी वीडियो में सीखेंगे। मूली को इंग्लिश में रेडिश कहा जाता है, रेडिश। शलगम को इंग्लिश में ट्यूमिप कहा जाता है। करेला बीटर गोर्ड कहलाता है, करेले को इंग्लिश में बीटर गोर्ड कहते हैं। लौकी को इंग्लिश में गोर्ड कहा जाता है या इसको बोटल गोर्ड भी कहते हैं। बोटल गोर्ड इसको इसकी शेप की वजह से, यानी इसका आकार जो है बोतल जैसा होता है, इसलिए इसको बोटल गोर्ड भी कहा जाता है। फूल गोभी को कॉलीफ्लावर कहते हैं। नींबू को इंग्लिश में लेमन कहा जाता है और मटर को इंग्लिश में पीज कहते हैं। और आपकी फेवरेट सब्जी कौन सी है, सलाद में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
चैनल पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।